इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि Excel के अंदर स्टॉक को मेंटेन कैसे करें। पहले हम इसकी वर्किंग को देखते हैं कि ये कैसे वर्क करेगी, उसके बाद समझेंगे कि हम इसको कैसे बनाएं। जैसे यहाँ पर मैं एक एंट्री पास करता हूँ, डेट डालते हैं, बिल नंबर डालते हैं, पार्टी का नाम डालते हैं और आइटम डालते हैं, आइटम की क्वांटिटी डाली, रेट डाला। ये डिटेल डालने के बाद हम गए स्टॉक वाली शीट पर और यहाँ पर हमने प्रेस करा रिफ्रेश के ऊपर, तो जो भी हमारा स्टॉक होगा वो यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। अब इसको सेल करते हैं। हम गए सेल वाली शीट के ऊपर, यहाँ पर भी सारी डिटेल डाल देंगे। वापस से स्टॉक वाली शीट के ऊपर जाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे जो पेन का स्टॉक है वो अपडेट हो चुका है। अब बात करते हैं कि इसको हम बनाएंगे कैसे। स्टार्टिंग के पाँच या छः कॉलम को हम खाली छोड़ देंगे और ऊपर से दो रो को खाली छोड़ देंगे। यहाँ पर हम लिख देंगे serial number, date, bill number, party name, item name, quantity, rate, taxable amount, tax amount, total amount और उसकी डिस्क्रिप्शन। इस शीट से आपको दो बेनिफिट होंगे। पहला, आपके पास बिल की समरी भी होगी कि उसके अंदर कितनी क्वांटिटी थी, क्या रेट था, क्या उसके अंदर टैक्स अमाउंट था, क्या उसका टोटल अमाउंट था। प्लस जो आपका स्टॉक का स्टेटस होगा वो भी इसी शीट के अंदर आपको दिख जाएगा। यहाँ पर इसको सिलेक्ट करेंगे और कंट्रोल प्लस टी प्रेस करेंगे। यहाँ पर माई टेबल हैज हेडर इसको टिक करेंगे और ओके के ऊपर प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर ये एक टेबल की फॉर्मेट के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। आप यहाँ से इस फॉर्मेटिंग को चेंज भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर देता हूँ ये वाला डिज़ाइन। आप अपने हिसाब से जो भी आपको अच्छा लगे वो आप सेलेक्ट कर लें। यहाँ पर ये जो फिल्टर आ रहे हैं इनका यूज़ हमको नहीं है तो इनको हम हटा देंगे। यहाँ पर हम प्रेस करेंगे कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस एल, तो यहाँ पर ये जो फिल्टर हैं ये हट जाएंगे। अब इनको हम मर्ज कर देंगे, तो यहाँ पर इनको हम सिलेक्ट करेंगे, मर्ज एंड सेंटर के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके अंदर हम लिख देंगे परचेज रजिस्टर।
इसके साइज़ को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। यहाँ पर हम तीन बटन क्रिएट करेंगे जो हमको हेल्प करेंगे आगे वाली शीट पर जाने के लिए। यहाँ पर हम जाएंगे इंसर्ट के अंदर, शेप्स के ऊपर क्लिक करेंगे और रेक्टेंगल को सिलेक्ट कर लेंगे। इसकी फॉर्मेटिंग आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसको ब्लैक कलर में कर देता हूँ। वापस से शेप्स के ऊपर जाएंगे। अब जो भी शेप आपको यहाँ पर पसंद आती है वो आप सिलेक्ट कर लें। शेप को यहाँ पर हम इंसर्ट करेंगे और इसके कलर को चेंज कर देते हैं। शेप के ऊपर हम डबल क्लिक करेंगे, इसके अंदर हम लिख देंगे परचेज। इसका थोड़ा सा साइज इंक्रीज कर देते हैं। अब इसको कॉपी करेंगे और इसको यहीं पर पेस्ट कर देंगे। इसके अंदर हम लिख देंगे सेल। वापस से कंट्रोल वी प्रेस करेंगे और अब इसके अंदर हम लिख देंगे स्टॉक। परचेज शीट हमारी रेडी हो चुकी है। ऐसे ही हम एक सेल शीट बनाएंगे और स्टॉक की शीट बनाएंगे। तो हमको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पर आना है, कंट्रोल के साथ इसको थोड़ा सा आगे शिफ्ट कर देना है, तो ये शीट कॉपी हो जाएगी। ये वाली शीट हो गई हमारी सेल के लिए। वापस से इसको ऐसे ही कॉपी कर देंगे और ये वाली शीट हो जाएगी हमारी स्टॉक के लिए। इन शीट को नाम दे देंगे। अब इन शेप के ऊपर हम राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पर ऑप्शन आएगा लिंक का, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर प्लेस इन दिस डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करेंगे। अब परचेज बटन के ऊपर परचेज को सिलेक्ट करेंगे। सेम सेल बटन के ऊपर सेल को सिलेक्ट करेंगे और स्टॉक बटन के ऊपर स्टॉक को सिलेक्ट करेंगे। अब पहले मैं यहाँ पर इसको एडिट कर देता हूँ। यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ सेल रजिस्टर और यहाँ पर कर देता हूँ स्टॉक रजिस्टर। अब जब हम इन बटन को क्लिक करेंगे तब हम दूसरी शीट पर पहुंच जाएंगे। जैसे हमको जाना है परचेज शीट पर, तो हम परचेज बटन के ऊपर क्लिक करेंगे और हम परचेज शीट के ऊपर पहुंच जाएंगे। ऐसे ही सेल के ऊपर जाना है तो सेल के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर ये बात हो गई हमारी शीट के डिज़ाइन के बारे में। अब हम जल्दी से जान लेते हैं कि हम क्या फॉर्मूला पुट करें जिससे कि ये हमको हमारा बैलेंस स्टॉक ला करके देगा। यहाँ पर हम आ जाएंगे स्टॉक शीट के अंदर। सबसे पहले हम डेट, बिल नंबर और पार्टी नेम वाले कॉलम को डिलीट कर देंगे। यहाँ पर इनको हम चेंज कर देंगे, इसको हम कर देंगे परचेज, इसको कर देंगे सेल और इसको कर देंगे नेट बैलेंस। बाकी जो कॉलम बचे हैं उनको हम डिलीट कर देंगे। अब यहाँ पर हम एक एडवांस फिल्टर लगाएंगे। कहीं भी कोने में लिख देंगे आइटम नेम, जैसे मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ। इसके नीचे हम एक फॉर्मूला लगाएंगे, is equal quotation mark less than का साइन ग्रेटर देन का साइन, कोटेशन मार्क को क्लोज करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे। फॉर्मूला लिखने के बाद हम जाएंगे व्यू वाले टैब के ऊपर, मैक्रोज के ऊपर क्लिक करेंगे, रिकॉर्ड मैक्रो इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर इसको हम कुछ भी नाम दे देंगे और ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हम जो भी काम करेंगे वो रिकॉर्ड हो जाएगा। इसके बाद हम जाएंगे डाटा वाले टैब में, एडवांस्ड के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम कॉपी टू अनदर लोकेशन को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर लिस्ट रेंज के अंदर हम सिलेक्ट करेंगे परचेज शीट का आइटम नेम वाला कॉलम, तो इसको आप सिलेक्ट कर लें। जहाँ तक इसकी रेंज होगी वहाँ तक आप इसको सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद ऑप्शन है क्राइटेरिया रेंज का, यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे जो हमने अभी कमांड लिखी थी उसको। इसके बाद ऑप्शन है कॉपी टू का, इसके अंदर हम सेलेक्ट करेंगे आइटम नेम को। यहाँ पर सिंपल बस आइटम नेम के ऊपर क्लिक करना है, यूनिक रिकॉर्ड्स ओनली के ऊपर टिक करेंगे। तो इस ऑप्शन से क्या होगा, मान लीजिए आप एक आइटम को 10 बार परचेज कर रहे हैं, इस ऑप्शन का यूज़ करने से उस आइटम की एक ही जगह पर आपको एंट्री दिख जाएगी, ये उसको एक ही जगह पर काउंट करेगा। ओके के ऊपर प्रेस करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम मैक्रो को स्टॉप कर देंगे, यहाँ से ये स्टॉप हो जाएगा। वापस से एक बटन को क्रिएट करेंगे, इंसर्ट के अंदर जाएंगे, शेप्स, जो भी शेप आपको पसंद हो आप वो ले सकते हैं।
इसके अंदर हम लिख देंगे रिफ्रेश। अब इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पर ऑप्शन है असाइन मैक्रो, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। स्टॉक वाले मैक्रो को सिलेक्ट करके ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। इससे होगा क्या, जो भी हम परचेज या सेल के अंदर एंट्री को पास करेंगे उसके बाद जैसे ही हम रिफ्रेश को क्लिक करेंगे तो ये हमको हमारा जो बैलेंस स्टॉक होगा वो निकाल करके दे देगा। यहाँ पर हम एक एंट्री पास करके देख लेते हैं। परचेज वाली शीट के ऊपर चलते हैं और यहाँ पर हम दो तीन एंट्री डाल के देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने पेन की एंट्री करी है दस हज़ार पेन बीस रुपये के हिसाब से। उसके बाद पेंसिल की एंट्री करी है दो सौ पेंसिल पाँच रुपये के हिसाब से और पेन परचेज किए हैं वापस से बीस पेन बीस रुपये के हिसाब से। स्टॉक वाली शीट के ऊपर जाएंगे, रिफ्रेश के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे रिफ्रेश करते ही पेन और पेंसिल आ चुका है। पेन हमने दो बार परचेज किया था, उसकी एंट्री को इसने एक बार काउंट किया। पेंसिल की एंट्री हमने एक बार करी थी तो इसने पेंसिल को काउंट किया। ऐसे ही हम जो जो ऐड करते जाएंगे वहाँ पर रिफ्रेश के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर आकर, तो यहाँ पर ये अपडेट होता जाएगा। अब यहाँ पर हम एक फॉर्मूला लगाएंगे इज इक्वल सम इफ. पहले हम रेंज बताएंगे तो रेंज हो जाएगी हमारी परचेज रजिस्टर का आइटम वाला कॉलम, कोमा लगाएंगे। इसके बाद क्राइटेरिया बताना है। क्राइटेरिया हो जाएगा हमारा पेन, इसको सिलेक्ट कर देंगे, वापस से कोमा लगाएंगे। अब बताना है सम रेंज। सम रेंज हो जाएगा हमारा क्वांटिटी वाला कॉलम, क्वांटिटी वाले कॉलम को सिलेक्ट कर देंगे, ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे। यहाँ पर आप देखेंगे कि इसने इनको काउंट कर लिया है। पेन हमने परचेज किया था एक बार दस हज़ार क्वांटिटी और दूसरी बार में परचेज की थी सिर्फ बीस क्वांटिटी, तो टोटल हो गई हमारी दस हज़ार बीस। और पेंसिल हमने परचेज की थी दो सौ, तो यहाँ पर इसने ये काउंट कर दिया है। अब यहाँ पर मैं जैसे कुछ और भी परचेज कर देता हूँ तो देखते हैं ये वहाँ पर अपडेट करता है या नहीं। अब यहाँ पर एग्जांपल के लिए मैं परचेज कर रहा हूँ एप्पल, इसकी मैं क्वांटिटी परचेज कर देता हूँ दो हज़ार।
स्टॉक वाली शीट पर जाते हैं, इसको रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इसने अपडेट कर दिया है। अब सेम फॉर्मूला हम सेल वाली शीट के अंदर भी लगाएंगे, is equal sum if range बताएंगे, तो इस बार रेंज हो जाएगी हमारी सेल वाली शीट का आइटम नेम वाला कॉलम, कोमा लगाएंगे, पेन को सिलेक्ट करेंगे, कोमा लगाएंगे। अब लास्ट सम रेंज को हम डिफाइन कर देंगे। सम रेंज हो जाएगी हमारी सेल वाली शीट का क्वांटिटी वाला कॉलम, ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे। नेट बैलेंस निकालने के लिए हम फॉर्मूला लगाएंगे is equal purchase minus sale. तो यहाँ पर हम इनका सेल का एड्रेस टाइप करेंगे। जैसे यहाँ पर परचेज का एड्रेस है एच फोर, सेल का एड्रेस है आई फोर। यहाँ पर इसको मैं टाइप कर देता हूँ और एंटर प्रेस कर देंगे। तो जो भी हमारा बैलेंस स्टॉक रहेगा वो यहाँ पर ये बता देगा। इसको चेक करने के लिए मैं सेल वाली शीट के ऊपर एंट्री कर लेता हूँ। तो यहाँ पर अब हम 500 पेन सेल कर देते हैं तीस रुपये के हिसाब से। स्टॉक वाली शीट के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे जो भी बैलेंस स्टॉक रहेगा वो यहाँ पर हमारा अपडेट हो जाएगा। इस वाले कॉलम को हम हाइड कर देते हैं, इसको सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर ऑप्शन है हाइड का, तो ये हाइड हो जाएगा। इसको डिलीट नहीं करना है। अब इस फाइल को कैसे सेव करेंगे, फाइल के ऊपर जाएंगे, सेव एज, जिस भी लोकेशन पर आप इसको सेव करना चाहते हैं वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। जो भी आप नाम देना चाहते हैं वो आप नाम यहाँ पर डाल देंगे। इसके बाद ऑप्शन है सेव एज टाइप, तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे Excel मैक्रो एनेबल वर्कबुक। ये आपको ज़रूर ध्यान में रखना है कि आप इसी फॉर्मेट के अंदर इसको सेव करें। अगर आप इस फाइल को किसी और फॉर्मेट के अंदर सेव कर देते हैं तो जो इसका हमने मैक्रो लगाया है वो हिल जाएगा, फिर ये फाइल आपके लिए प्रॉपर वर्क नहीं करेगी।